नवस्कार साथियो आज हम बात करेंगे दुबई विए से रिलेटेड कुछ अप्टेड हैं 57 अप्टेड हैं आप लोगों साथ में शेर करना चाहूंगा पूरी डिटेल से हम बात करेंगे तीन मिनिट में पूरा खतम कर देंगे आगे बढ़ने से पहले चाहूंगा वीडिय से ओपन हो चुका है बताते करोन अप्टेड अभी 44,000 के करीब एक्टिव केस हैं उन में से 300 के करेब अभी तक डेथ हुई है तो डेथ रस्यों बहुत हाई लेवल का कम मान सकता हूं है और आप आपको पता ही है और उसमें भी 30,000 से प्लस रीकवर हो चुके हैं यानि 13-14, कोई बड़ी बात नहीं इतना तो चलता है और उमीद है कि इसी मेने के लास्ट तक ये भी कंट्रोल हो जाएगा अच्छी निउस निकल के आ रही है तो बहुत लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा जोब से रिकार्डिंग इंडि फ्लाइट से रिकार्डिंग और भी मास्क लगा के रखे मास्क अगर बुल्चे भी गल्ति कर दे तो फाइन चुकाना पड़ेगा और फाइन भी आपको पता है ज्यादा होता है मजदूर आदमी के लिए बहुत बड़ी बात हो जाती है और आपकी सुरुक्षिया भी इपोर्टेंट है तो वो यह ने समझे कि इसको फाइन से पचने के लिए हम लगा रहे हैं वो आपको सुरुक्षिया करेगा मास्क से ही करोना बहुत ज्यादा इसी का इफेक्ट बड़ता है तो आप लगा के रखें ताकि आप भी सुरुक्षित हैं पडोशी को भी सुरुक्षित रखते हैं गोवा के लिए बाई कोई दिक्कत वाली बात नहीं है को आप गोवा जाने वाले यात्री ट्राइ कर सकते हैं दो फ्लाइट गोवा इस पेसल जाने वाली है यह लेटेस्ट न्यूज है इंडियन एंबेसी की तरफ से दूबए में आपको पता है साथ हो कल की टेट में जो थोड़ा बहुत बचा तक मनोरंजन से रिलेटेट जैसे जिम वगेरा वो सब कुछ ओपन हो गया इस्पोर्ट से समद्धी जो भी जितना भी सिस्टम था वो टोटल ओपन हो गया आप अगर भाई आप जिम कर रहे हैं या फिर आप से परती एक्टिव हैं तो आप जिम जोइन कर सकते हैं कल की टे लेकिन बाहर के आदमी है आप अगर आप जाना चाते तो वही सिस्टम में आपको इस्पेसल पास लेना पड़ेगा जो प्रवाइड कराती है दुबई कुलिस ने एक एडवाईजरी जारी किया आपको बता दूं करोना अप्टेट के नाम से मैंने एक वीडियो पहले भी है था कि दुबई में ओन लाइन स्कैम फ्रोड ज्यादा चल रहा है बढ़ चुका है 2019 की में बात करूं दो तो एक लिए लिंक आ रहा है कि करोना का इलाज करेंगे यह करोना इलाज के नाम से लिंक लोग सेंड कर रहे हैं जैसे लिंक पर उपन करोगे तो आपका डाटा उ आपका हो सकता है बेग अकाउंट लिंक हो आपकी इमेल आइडी वगएरा बहुत सारे सिस्टम होते हैं वह है को सकते हैं तो दुबई पुलिस ने यह गोशना की है तो इस सिस्टम से थोड़ा देख लीजिए बस लीजिए आपके पास अगर को ऐसा आता है तो आप ज़्यादा डिफ्रेंस होनी के वाज़े से उस पर हम जाना नहीं चाहते हैं उस मेटर पर आलक से बात अभी कभी करेंगे लेकिन यूज यही है कि 21 जून से पाक और मिंड ने यह उस्विता दे दिए कि आप डायरेक्ट फ्लाइट जिस फ्लाइट से आप जा रहे हैं आप दुबई से पाकिस्तान जाना चाहरें तो लगबग एक लाख रुपे टिकट आ रही है तो आप समझ लीजिए इंडियन वाले लोगों के लिए मैं बता रहा हूं कि आप तो बीस जार पंदरा जार में बोलते हैं बहुत महेंगी है पाकिस्तान का देख लीजिए लेकिन को दुबई से पाकिस्तान जाने के लिए तो आप समझ सकते हैं इस बात को इतना हो सकता है थोड़ा डाउन होने के बज़े से इंडिया का अगर 15,000 पढ़ रहा है तो उसका 30-35,000 तक टिकट आ जाती है लेकिन एक लाख आप सोचने की बात है आप भी लिंक पे आप ड्राई क करें कि सचाही क्या है बस साती हो यह पांच से अपडेट थी मैंने आप लोगों साथ शेयर कर दी आगे भी हम आप बात करते रहेंगे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें चैनल सब्सक्राइब करें के साथ बेल आइक जुरू दबा दें ताकि विदेश दो वंदे माद़